बच्चों, एक बार फिर से आप लोगों का क्लास नाइन में स्वागत है। तो क्लास नाइन में हम लोग अभी रेखाएँ और कोण को पढ़ रहे हैं। यह आप लोगों के गणित का छठा चैप्टर है। तो चलिए आज हम इसको आगे बढ़ाते हैं। पिछले कक्षा में हम लोग पढ़ चुके हैं एक्सरसाइज 6.5 के पहले बेसिक नॉलेज को पढ़ चुके हैं, कुछ परिभाषाओं को भी हमने पढ़ा। तो इस एक्सरसाइज को बनाने से पहले पीछे का वीडियो अवश्य देख लें, उसमें आपको क्या-क्या समझाया गया है। आसन्न कोण को समझाया गया, पूरक कोण कैसे बनते हैं, संपूरक कोण कैसे बनते हैं, शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है, रैखिक युग्म अभिगृहित क्या होता है और समांतर रेखा क्या होता है। ये सब बार इस सबों की जानकारी आप लोगों को पिछले वीडियो में दे दी गई है। तो बच्चों, एक शॉर्ट में हम रिवीजन इसमें करेंगे, या तो आप खुद से देखिए कि आप इन सभी परिभाषाओं को जान रहे हैं कि नहीं। अगर जान रहे हैं तो अच्छी बात है, यह एक्सरसाइज 6.1 बनाने में आपको ज़्यादा परेशानी नहीं उठाना पड़ेगा। तो आसन्न कोण कैसे बनते हैं? जब दो कोण इस तरह से हो कि उसका उभयनिष्ठ शीर्ष हो और उभयनिष्ठ एक आर्म हो, एक भुजा उभयनिष्ठ हो, तो ऐसे कोण जो होते हैं शीर्षाभिमुख कोण होते हैं। और अउभयनिष्ठ रेखा जो होती है वो एक दूसरे के विपरीत होती है। पूरक कोण क्या होता है कि जब दो आसन्न कोण का योग 90 डिग्री हो तो पूरक कोण होते हैं। जब दो आसन्न कोणों का योग 180 डिग्री होता है तो वो संपूरक कोण होते हैं। शीर्षाभिमुख कोण किस तरह से बनता है? अगर एक दो रेखा प्रतिच्छेदी रेखा है तो इस तरह से ये एंगल ए जो है बी का शीर्षाभिमुख, शीर्षाभिमुख कोण जो होते हैं ये आपस में बराबर होते हैं, इसको हम लोग प्रूव भी करेंगे। और यह आपका एंगल वन और यह आपका एंगल टू, यह दोनों इस तरह से यह दोनों कोण आपस में बराबर होते हैं। सबसे पहले हम लोग इस थ्योरम को भी पढ़ेंगे। उसके बाद समांतर रेखा रैखिक युग्म अभिगृहित में क्या होता है? जब दो आसन्न कोणों का योग 180 डिग्री हो तो अउभयनिष्ठ रेखा जो होती है एक स्ट्रेट लाइन होती है। जैसे मान लिया जाए कि दो आसन्न कोण है, इस दोनों कोणों का योग जो है यह 30 डिग्री है, यह आपका 150 डिग्री है, दोनों का योग जो है 180 डिग्री हो गया। तो ओ उभयनिष्ठ रेखा जो है आपका ओ से लेकर ए और ओ से इधर ओ बी, ओ बी यानी कि ए बी जो रेखा होगी आपका एक स्ट्रेट लाइन होगी।
या एक स्ट्रेट लाइन पर अगर एक रे स्टैंडिंग करे यानी खड़ी हो तो उस दोनों कोणों का जो योग होता है वह 180 डिग्री के बराबर होता है। तो यह दोनों चीज़ आता है आपका किस में आ जाता है, यह दोनों चीज़ आ जाता है आपका रैखिक युग्म अभिगृहित में। तो बच्चों हम इसका भी उपयोग करेंगे। और समांतर रेखा क्या होती है, जब दो रेखा एक दूसरे को कभी नहीं काटती है तो कैसी रेखा कहलाती है आपका, समांतर रेखा कहलाती है। तो इसमें एक थ्योरम जो इम्पोर्टेंट है आपका वो है कि आप देख सकते हैं प्रमेय 6.1, यदि दो रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद करें। चलिए हम लोग लिखते हैं प्रमेय 6.1 को। प्रमेय 6.1 जो कि आप बुक में देख सकते हैं, यदि दो रेखाएं रेखाएं एक दूसरे को एक दूसरे को क्या करती हैं, प्रतिच्छेद करती है करती हैं तो शीर्षाभिमुख कोण विमुख कोण जो होते हैं कोण बराबर होते हैं, बराबर होते हैं। तो बच्चों इसके प्रमाण को समझिए। ये मान लीजिए एक लाइन है आपका ए बी और दूसरा लाइन है आपका सी डी, ये दोनों जो है ओ बिंदु पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे माना कि ए बी तथा सी डी दो रेखाएं रेखाएं एक दूसरे को एक दूसरे को ओ बिंदु पर बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, प्रतिच्छेद करती हैं। तो यहाँ पर हमको सिद्ध करना क्या है, तो सिद्ध करना है कि कोण ए बराबर कोण बी, नहीं तो ऐसे लिखिए कोण ए ओ डी बराबर कोण सी ओ बी। देख रहे हैं कोण ए ओ डी इधर हो गया और कोण सी ओ बी इधर हो गया।
उसके बाद कोण ए ओ सी, ए ओ सी आपका ये हो गया। उसके बाद इक्वल टू कोण बी ओ डी, कोण बी ओ डी, इसको आपको प्रूफ करना है या तो किसी एक को प्रूफ करके दिखाना है। तो इसके लिए हम लोग जानते हैं रैखिक युग्म अभिगृहित से, रैखिक युग्म अभिगृहित से हम लोग रैखिक युग्म अभिगृहित से देखा जाए कि ए बी के ऊपर जो है ओ सी एक स्टैंडिंग लाइन है, तो ए बी के ऊपर एक ओ सी खड़ी लकीर है, तो इस दोनों कोणों का योग इसका और इसका दोनों मिलके आपका क्या हो जाएगा, 180 डिग्री के बराबर हो जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं कि कोण सी ओ बी जोड़ कोण ए ओ सी दोनों मिलकर 180 डिग्री हो गया। उसी तरह से किसके लिए, सी डी रेखा पर ओ ए किरण खड़ी है, इसको लिख लेते हैं। सी डी रेखा पर, रेखा पर ओ ए किरण है, किरण है, तो ए ओ सी कोण ए ओ सी जोड़ कोण ए ओ डी कोण ए ओ डी इक्वल टू 180 डिग्री। अब यहाँ पर दो समीकरण मिलता है, एक समीकरण वन और ये समीकरण दो, दोनों चूंकि 180 के बराबर हैं इसलिए इसका लेफ्ट साइड भी आपस में बराबर है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड से एंगल सी ओ बी जोड़ एंगल ए ओ सी बराबर एंगल ए ओ सी जोड़ एंगल ए ओ डी। तो बच्चों इस रिजल्ट पे ध्यान से देखिए कि दोनों साइड ए ओ सी ए ओ सी जो है मौजूद है, एक साइड का कटा तो दूसरे साइड का भी कट जाएगा, दोनों साइड से हटा दिए तो क्या बच गया आपका, एंगल सी ओ बी बच गया बराबर एंगल ए ओ डी बच गया। तो देख लीजिए कि सी ओ बी ये रहा आपका सी ओ बी, ए ओ डी ये रहा आपका ए ओ डी। इस तरह से हम यहाँ पे प्रूफ कर सकते हैं कि शीर्षाभिमुख कोण जो है बराबर होते हैं। तो यह जो है उसी प्रकार, उसी प्रकार अंत में लिख देंगे, उसी प्रकार हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, एंगल ए ओ सी बराबर एंगल बी ओ डी, यही हो गया प्रमाणित। और इस उसी प्रकार को उठा के यहाँ पे लिख दीजिए उसी प्रकार, है ना। उम्मीद है कि आपको यह समझ में आ गया होगा।
बोर्ड पर देखने में आप लोगों को दिक्कत हो रही होगी तो मैं कोशिश करता हूँ कि थोड़ा कैमरा को नीचे करूँ ताकि आप ठीक तरह से उसको देख सकें। तो चलिए बच्चों, आप लोगों को दिख रहा होगा और इसको आप जो है अपनी कॉपी में उतार के व्हाट्सएप के माध्यम से ज़रूर हमको लिख कर भेजेंगे। आइए अब हम लोग एक्सरसाइज 6.1 को सॉल्व करते हैं। 6.1 को सॉल्व करते हैं। तो 6.1 क्वेश्चन बुक को निकाल लीजिए सभी बच्चे, और बुक में सबसे पहला नंबर आपका देखिए फिगर दिया गया है, ए बी और सी डी एक प्रतिच्छेदी रेखा है। एक्सरसाइज 6.1 में ए बी, ए बी और यह आपका सी डी एक प्रतिच्छेदी रेखा है जो ओ पर प्रतिच्छेद करती है, और यह आपका इस तरह का फिगर दिया गया है। इसमें देखिए एंगल ए ओ सी जोड़ एंगल बी ओ ई बराबर 70 डिग्री है और उसके बाद एंगल बी ओ डी बराबर 40 डिग्री है। तो ये एंगल और ये एंगल दोनों मिल के आपका 70 डिग्री के बराबर है। देख सकते हैं ए ओ सी ये वाला हो गया, उसके बाद बी ओ ई ये वाला एंगल हो गया, इसके बाद B O D, B O D यहाँ पर हो गया यह आपका 40 डिग्री। तो बच्चों इसमें हमको क्या निकालना है ये देखना है। पहले तो आपको निकालना है बी ओ ई ज्ञात करना है, जिसको हम ये क्वेश्चन मार्क से डिनोट कर रहे हैं। उसके बाद प्रतिवर्ती, प्रतिवर्ती आपको ज्ञात करना है सी ओ ई, ये ज्ञात करना है, ये दोनों को ज्ञात करना है। तो अब इसको ज्ञात करने के लिए चलते हैं हम लोग। यहाँ बी ओ डी जो है, angle B O D equal to angle C O A, C O A जो है ये आपका कैसा कोण है, शीर्षाभिमुख कोण है। तो शीर्षाभिमुख कोण तो बराबर होते हैं, तो इसलिए angle C O A, C O A बराबर बी ओ डी देखिए 40 है, तो यह भी आपका 40 हो गया है ना। अब ये दोनों मिल के जो है 70 है, यहाँ पे दिया गया है। तो पुनः एंगल ए ओ सी जोड़ एंगल बी ओ ई बराबर सत्तर है और ए ओ सी का वैल्यू चालीस है। ए ओ सी कहिए या सी ओ ए कहिए, दोनों बात बराबर ही होता है। तो यह बी ओ ई बराबर सत्तर, इस तरह से एंगल बी ओ ई बराबर सत्तर घटा चालीस बराबर तीस, तो यह आपका निकल गया तीस डिग्री, है ना। इसको आप यहाँ पे लिखेंगे नहीं, फिगर जब बनाएंगे तो इसमें इस तरह से आप लिखेंगे नहीं, इसको आप छोड़ देंगे इसी तरह खाली, यहाँ चूंकि सॉल्व करके दिखाया गया है। अब यहाँ पर हमको बी ओ ई निकालना है। देखिए बच्चों, बी ओ ई कितना निकल गया आपका, तीस निकल गया। तो ये एक आंसर यह हो गया आपका पहला पार्ट का। प्रतिवर्ती निकालना है सी ओ ई, तो चलिए सी ओ ई ये एंगल आप देख रहे हैं, इसका प्रतिवर्ती निकालना है, यानी कि ये पूरा हमको निकालना है। तो पहले अगर इसको हम निकाल लें, इसको निकाल लेते हैं, चूँकि हम देख रहे हैं कि एंगल सी ओ ई जोड़ चालीस डिग्री और जोड़ तीस डिग्री मिलकर एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल, तीनों एंगल मिल के जो है एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर हो जाएगा, है ना। तो इसको हम लोग लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स के आधार पर भी इसको सजा सकते हैं, क्योंकि ये, ये दोनों एंगल का, ये और ये पूरे एंगल का सम हो गया आपका एक सौ अस्सी और इसको भी दो भाग में बांट दिया गया है। इस तरह से हम एक सौ अस्सी लिख सकते हैं। तो यह एंगल सी ओ ई जो है एक सौ अस्सी घटा सत्तर यानी कि एक सौ दस डिग्री। अब रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स कहने का मतलब एंगल सी ओ ई का रिफ्लेक्स कहने का मतलब कि तीन सौ साठ में एक सौ दस घटा दीजिए। तो तीन सौ साठ में एक सौ दस आप घटाते हैं तो कितना बच जाता है, दो, यह पाँच और जीरो, दो सौ पचास डिग्री हो जाता है और एक आपका निकल जाता है तीस डिग्री। इस तरह से हम लोग इसको ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का फिगर आप देख सकते हैं बोर्ड पर, बुक में देखिए। क्वेश्चन नंबर टू का फिगर जो है किस तरह से दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर टू में इसका फिगर पहले हम बनाएंगे बोर्ड पर। इसमें देखिए बच्चों, एक भर्ट इस तरह से लाइन है और दूसरा नाइन्टी डिग्री का एंगल बना रहा है और तीसरा आपका इस तरह से दिया गया है, इसमें ए दिया गया और यह बी दिया गया, उसके बाद यह नाइन्टी डिग्री है और यह एंगल आपका सी है। तो इसमें ए is to be बराबर टू इस टू थ्री दिया गया और सी भी ज्ञात करना है। P O Y, P O Y ये आपका 90 है, तो एक स्ट्रेट लाइन पर है, तो निश्चित रूप से ए प्लस बी दोनों मिलकर क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा। चूँकि ए और बी का जो रेशियो है टू इस टू थ्री है, तो ए को हम टू एक्स मान सकते हैं और बी को हम थ्री एक्स मान सकते हैं। तो ए का जो वैल्यू है टू एक्स प्लस बी का value three x equal to ninety, तो यह five x equal to ninety, तो एक्स बराबर नाइन्टी बाय फाइव, तो पाँच एका पाँच, पाँच अठी चालीस, अठारह डिग्री निकलता है। अब देखिए कि एंगल ए का वैल्यू निकालना है, तो एंगल ए इक्वल टू हमारा दिया गया है two x two into eighteen, अठारह दूना छत्तीस डिग्री। एंगल बी निकालना है तो थ्री एक्स, तो थ्री गुना एटीन बराबर छत्तीस अठारह तिया चौवन डिग्री। तो इस तरह से हमारा ए बी भी निकल जाता है। अब ए और बी जो है, बी और सी मिलकर, बी और सी जो है रेखीय युग्म है, है कि ना। तो एंगल बी जोड़ एंगल सी बराबर 180 डिग्री है ना। इसको क्या लिखेंगे, रैखिक युग्म अभिगृहित से, अभिगृहित से, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। तो अब देखिए बी हमको पता है, बी है चौवन डिग्री और जोड़ एंगल सी बराबर 180 डिग्री, तो इस तरह से एंगल सी बराबर 180 घटा चौवन बराबर कितना हो जाता है, यह हो गया आपका सिक्स, सेवन में फाइव गया टू, एक सौ छब्बीस डिग्री। तो यह आपका 126 डिग्री इसका आंसर निकल जाएगा। और यह बी आपका चौवन डिग्री और यह ए आपका 36 डिग्री। इस तरह से हम लोग दूसरे नंबर क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो इसे सॉल्व करने में बच्चों ध्यान रखेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे आप लोग। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रॉब्लम जो कि थ्री नंबर। थ्री नंबर में दिया गया है, ये आकृति दी गई है थ्री नंबर में, इस तरह से दिया गया है थ्री नंबर में, और इसमें लिखा गया है P Q R, P Q R, उसके बाद यह टी आपका हो गया और यहाँ जो है आपका एस हो जाता है। इसमें दिया गया है कि एंगल पी क्यू आर बराबर एंगल पी आर क्यू, ये आपका दिया गया है, दिया गया है, है ना। तो सिद्ध करना है क्या, आपको सिद्ध करना है पी क्यू एस बराबर पी आर टी, है ना। तो ये एंगल को इस एंगल के बराबर दिखाना है और ये, ये जो है दोनों बराबर है, इस तरह से दिया गया है। अब हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि चूंकि यह दिया गया है तो इसको मान लेते हैं कि यह जो है आपका x degree के बराबर है। क्या माना गया इसको? X degree के बराबर है। तो यहाँ भी हम लोग रैखिक, रैख, रैखिक युग्म अभिगृहित लगा सकते हैं, यहाँ भी रैखिक युग्म अभिगृहित लगा सकते हैं। इसका भी दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा, इधर भी दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा। तो अब यहाँ पर हम लिख देते हैं रैखिक युग्म अभिगृहित से, अभिगृहित से, है ना। तो यहाँ पर कोण पी क्यू, सॉरी, कोण पी क्यू एस जोड़ कोण पी क्यू आर बराबर 180 डिग्री। उसके बाद पी आर क्यू, कोण पी आर क्यू जोड़ कोण पी आर टी, कोण पी आर टी बराबर 180 डिग्री। ये समीकरण एक और ये समीकरण दो, दोनों आपका 180 के बराबर हैं। तो इसका मतलब हुआ कि यह भी आपस में आपका बराबर है। तो इसको क्या लिख सकते हैं कि फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड से, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड से, इसको तो हिंदी आप लोग समझ रहे होंगे कि एक और दो से, कोण पी क्यू एस जोड़ कोण पी क्यू आर बराबर कोण पी आर क्यू जोड़ कोण पी आर टी। अब इसमें ध्यान दीजिए कि पी क्यू आर, यह पी क्यू आर कितना है आपका, एक्स डिग्री माने हुए हैं हम लोग। उसके बाद P R Q, P R Q यह भी आपका एक्स डिग्री है और पी आर टी इधर रहने दिए और इधर पी क्यू एस भी रहने दिए। अब दोनों तरफ से, दोनों तरफ एक्स मौजूद है और दोनों तरफ से एक्स को हटा दिए, हटा सकते हैं समीकरण में यह रूल है। तो यह दोनों कट गया। कटने के बाद देखिए क्या बचा, कोण पी क्यू एस बराबर कोण पी आर टी। यही आपको क्या करना था, प्रमाणित करना था। तो मेरे ख्याल से आप लोग यह भी समझ गए होंगे। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। तो फोर नंबर में देखिए बच्चों दिया गया है, आकृति पहले कैसी दी गई है इसको हम लोग पहले बोर्ड पर बनाएंगे। तो इसको आप लोग लिख लीजिए।
इस वीडियो को पॉज करके यहीं पर रोक कर आप इसको अवश्य लिख लें, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। उसके बाद हम लोग चलते हैं फोर में। सबसे पहले फोर का फिगर बनाएंगे, फिर उसके बाद उसको सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए क्या है कि एक लाइन आपका ए बी इस तरह से दिया गया है, उसके बाद इसमें यह एंगल एक्स, यह एंगल आपका एक्स, दूसरा एंगल वाई, तीसरा एंगल जेड और यह आपका डब्ल्यू इस तरह से दिया गया है। और इसका नामांकन भी किया हुआ है। यह डी हो गया आपका, यह हो गया आपका सी, यहाँ हो गया बी, यहाँ हो गया ए। इसमें आपको दिया गया है क्या कि क्वेश्चन नंबर फोर में x जोड़ y बराबर w जोड़ z, तो सिद्ध कीजिए कि सिद्ध क्या करना है, सिद्ध करना है कि ए ओ बी जो है एक रेखा है, यही सिद्ध करना है इसमें। तो ए ओ बी एक रेखा है। सबसे पहले हम लोग ये देखें कि किसी भी बिंदु पर कंप्लीट एंगल, सभी कोणों का योग जो होता है 360 डिग्री होता है। तो कंप्लीट एंगल यहाँ बन रहा है, ये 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 चारों मिलकर एक पूरा चक्कर लगा दे रहा है, एक पूरा चक्कर कंप्लीट कर रहा है, तो इसका मतलब चारों मिलकर कितना होगा, 360 डिग्री का होगा। तो चलिए लिखते हैं कि यहाँ पर हमें है ना x जोड़ y जोड़ z जोड़ w मिलकर कितना है 360 डिग्री। लेकिन यहाँ पर x जोड़ y जो है w जोड़ z के बराबर है, है ना। तो w z के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, w जोड़ z के जगह पे x जोड़ y लिख सकते हैं। ये समीकरण एक और यह समीकरण दो से, तो x जोड़ y और x जोड़ y इक्वल टू 360 डिग्री। तो टू इंटू एक्स जोड़ y बराबर 360 डिग्री, x जोड़ y बराबर 180 डिग्री। कैसे हुआ 180 डिग्री? यह 360 में दो से भाग लग गया तो यह 180 डिग्री, यानी कि x जोड़ y बराबर 180 डिग्री। अब देखिए कि x और y मिलकर 180 डिग्री हो गया, तो फिर से हम लोग चलेंगे किस पे, रैखिक रैखिक युग्म अभिगृहित से, रैखिक युग्म अभिगृहित से, रैखिक युग्म अभिगृहित से गृहीत से क्या लिख सकते हैं, ए ओ बी जो है एक क्या है, रेखा है। यही आपको क्या करना था, प्रमाणित करना था। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। रैखिक युग्म अभिगृहित में दोनों बात आता है, क्या कि अगर एक रेखा पर एक किरण खड़ी हो तो दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर दो आसन्न कोणों का योग 180 डिग्री हो तो वो उभयनिष्ठ रेखा जो होती है वो आपका एक सीधी रेखा होती है, एक स्ट्रेट लाइन होती है, एक रेखा होती है। तो इस दोनों अभिगृहित को आप बिल्कुल ठीक तरह से याद रखें, उसी को शॉर्ट में हम लोग लिखते हैं रैखिक युग्म अभिगृहित। ये बहुत काम का चीज़ है बच्चों, इसको समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आप अभी भी नहीं समझे हैं तो पिछले वीडियो में जाके आप अवश्य इसको पूरी तरह से देख लें। इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, तो इसको लिख लेंगे आप लोग, है ना। Question number five, question number five में देखिए आपका एक फिगर बना हुआ है इस तरह से, पी क्यू एक रेखा है, पी क्यू एक रेखा है और इसमें ओ पर जो है एक 90 डिग्री का कोण बना हुआ है आर। इसके बाद यह आपका यहाँ पर एस है, इस तरह से दिया गया है और इसमें आपको सिद्ध क्या करना है कि यह R O S equal to one by two angle Q O S minus angle P O S, ये प्रूफ करना है आपको। आप फिगर को देख कर, बुक को देखकर बढ़िया से इसको समझ सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए बच्चों कि हमारा दो एंगल है क्यू ओ एस और पी ओ एस। जो भी दिया गया है उसको तो हम लोग बुक से लिख लेंगे, दिया गया है जो भी है ना उसको आप बुक से उतार लेंगे ज़रूर। यह क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है आपका। इसमें से हम क्या करते हैं कि एंगल क्यू ओ एस को निकालते हैं। देखिए क्यू ओ एस को आप लिख सकते हैं क्यू ओ आर, चूँकि यह 90 डिग्री का एंगल बन रहा है तो इधर भी आपका 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो यह इसको आप लिख सकते हैं एंगल क्यू ओ आर जोड़ एंगल आर ओ एस। अब देखिए क्यू ओ आर जो है आपका 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री जोड़ आर ओ एस लिख सकते हैं। यह समीकरण नंबर एक मान लिए।
इसके बाद हम लोग निकालते हैं पी ओ एस को। तो यह पी ओ एस को देखिए, इतने को हम कैसे लिखते हैं कि यह पूरे में अगर इतना घटा दें तो यह हमारा बच जाएगा। बच्चों ध्यान से देखेंगे कि यदि इस पूरे में अगर इतना सा हम घटा दें तो देखिए यही ना बच जाएगा। तो इसलिए इसको हम लिख सकते हैं कि एंगल पी ओ आर घटा एंगल आर ओ एस। तो पी ओ आर जो है, पी ओ आर जो है आपका कितना है, 90 डिग्री है। ये 90 डिग्री तो यह भी 90 डिग्री है। तो 90 डिग्री घटा एंगल आर ओ एस है ना। इस समीकरण को हम लोग दो मान लिए। अब हम लोग क्या करते हैं कि वन में जो है दो को घटा देते हैं, यानी कि एंगल क्यू ओ एस घटा एंगल पी ओ एस बराबर, इसमें इसको घटाते हैं, 90 डिग्री घटा आर ओ एस जोड़ आर ओ एस माइनस 90 डिग्री जोड़ एंगल आर ओ एस। बच्चों यहाँ ध्यान देंगे कि इसको जब हम माइनस करते हैं तो इसका साइन चेंज हो जाता है, ये माइनस में हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस में हो जाएगा। यहाँ 90 और 90 कैंसिल हो जाता है आपका, तो यहाँ पर बच जाता है two into angle R O S और इधर बच जाता है angle Q O S minus angle P O S. अब क्या करते हैं, इसको लेफ्ट साइड और इसको राइट साइड लिख देते हैं। तो टू इंटू आर ओ एस बराबर angle Q O S minus angle P O S, इसको हम लोग उधर उतार लिए। अब इस टू को राइट साइड में लेके चले जाते हैं, तो टू को जब राइट साइड में लेके चले जाएंगे तो इधर बच जाएगा आर ओ एस बच जाएगा। तो यहाँ पर आर ओ एस बराबर one by two into Q O S angle Q O S घटा angle P O S, angle P O S. यही आपको क्या करना था, प्रमाणित करना था। तो ये आपका हो जाता है प्रमाणित। इसके बाद हम लोग चलते हैं लास्ट क्वेश्चन, इस 6.1 का लास्ट नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। तो आप लोग इसको लिख लेंगे। लास्ट नंबर क्वेश्चन जो है तो बनाने के लिए तो इसको तो मिटाना पड़ेगा बच्चों, तो उम्मीद है कि इसको आप लोग लिख लिए होंगे।
यदि दिए गए एक्स वाई जेड चौंसठ डिग्री हो, तो यहाँ पे कह रहा है कि एक्स वाई और जेड जो है आपका चौंसठ डिग्री दिया गया है, है ना, ये चौंसठ डिग्री दिया गया है। फिर क्या कहता है कि एक्स वाई को बिंदु पी तक बढ़ाया गया, ये एक्स वाई को बिंदु पी तक बढ़ा दिए, है ना, देखिए इस पी तक बढ़ा दिए इसको। इसके बाद कहता है दी गई सूचनाओं में एक आकृति खींचिए, आकृति खींच भी दिए हैं हम लोग। यदि किरण ओ वाई ओ जेड वाई पी का समद्विभाजक हो, देखिए जेड वाई पी का वाई क्यू जो है समद्विभाजक है, यानी कि ये कोण ये कोण बराबर है, है ना। उसके बाद कोण एक्स वाई क्यू और प्रवर्ती प्रतिवर्ती कोण क्यू वाई पी का मान ज्ञात कीजिए। एक्स वाई क्यू, तो कोण एक्स वाई क्यू का मान आपको ज्ञात करना है और प्रतिवर्ती कोण किसका मान ज्ञात करना है, क्यू वाई पी का मान ज्ञात करना है, है ना। तो यहाँ पर देखिए एक्स वाई क्यू कहाँ पे है, एक्स वाई और क्यू यही है, यानी कि ये कितना कोण है इसको आपको ज्ञात करना है बच्चों। इसमें देखिए आधा आपको चौंसठ पता है और एक्स यहाँ जो है आपका ये पता नहीं है, जिसको हम चलिए लिख देते हैं ए लिख देते हैं और यह भी आपका ए स्मॉल ए लिख देते हैं। तो ए जोड़ ए मिलकर क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। टू ए जोड़ चौंसठ करेंगे तो यह एक सौ अस्सी डिग्री आएगा। किससे, रैखिक, रैखिक युग्म अभिगृहित से, अभिगृहित से, है ना। अब यह टू ए बराबर एक सौ अस्सी घटा चौंसठ, तो यहाँ छः बचा, फिर उसके बाद यहाँ पर आपका बच गया एक, एक, यानी कि ए का जो वैल्यू निकल गया कितना निकल गया आपका एक सौ सोलह बटा दो, यानी कि पाँच पर आठ अंठावन डिग्री। तो यह भी आपका अंठावन डिग्री और यह भी आपका क्या हो जाएगा अंठावन डिग्री। अब बच्चों आपको निकालना है एक्स वाई क्यू को, एंगल एक्स वाई क्यू को निकालना है। तो देखिए चौंसठ में अंठावन जुट जाएगा, तो चौंसठ जोड़ अंठावन कितना होता है, आठ चार बारह के दो, छः पाँच ग्यारह एक बारह, एक सौ बाईस डिग्री नहीं होता है। इसके बाद आपको दूसरा निकालना है क्यू वाई पी। तो देखिए क्यू वाई पी जो है अंठावन डिग्री है, इसको छोड़कर ये जो एंगल बनता है आपका, ध्यान देंगे, ये एंगल जो बनता है इसी को हम लोग कहेंगे किसका प्रतिवर्ती, पी वाई क्यू का प्रतिवर्ती। तो प्रतिवर्ती निकालने के लिए किसका, क्यू वाई पी का प्रतिवर्ती निकालने के लिए 360 में घटा देंगे हम लोग अंठावन, तो ये आपका बच जाएगा 302 डिग्री। इस तरह से ये हमारा आंसर हो जाएगा 302 डिग्री और 122 डिग्री। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ कि यह आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझने में दिक्कत होती है तो इस वीडियो को कम से कम दो बार देखें, क्योंकि बहुत सारे झारखंड बोर्ड के बच्चों का शुरू से यह प्रॉब्लम रहा है कि ज्योमेट्री में वो बहुत कम इंटरेस्ट लेते हैं। अगर आप ज्योमेट्री में इंटरेस्ट लेना चाहते हैं तो शुरू से जो कुछ भी आपको बताया गया, जितना भी डेफिनेशन बताया गया, वो सबको आप याद करके कम से कम तीन बार उसको अपने कॉपी में बिना देखे लिखें, तो मैं यह गारंटी लेता हूँ कि आपको ज्योमेट्री समझ में आएगा और बहुत बेहतर तरीके से आएगा और बहुत मज़ेदार भी सब्जेक्ट है यह, बहुत मज़ेदार टॉपिक भी है। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को मैं विराम देता हूँ। जय हिंद बच्चों, धन्यवाद।